अलो गाईज कैसे हैं आप लोग तो आप लोगों का स्वागत है आपके अपने पसंदीता यूटीब चनल पे तो फ्रेंड आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है खासतोर के उन पेशेंट के लिए जिनके यूरीन से प्रोटीन काफी लंबे समय से आ रहा है त प्रेंड पेशब करते हैं हमारा आज कर वीडियो प्रेंट पेशाब से प्रोटीन आना के बहुत सारे कारण होते हैं और इसके बहुत सारे हैं मैं आपको कारण और il भी भी बंद रही होता और जो पेशेंट इस चीजों का इस्तमाल करते जाते हैं उनके पिसाब से भी प्रोटीन आने लग जाता है जादा से ज्यादा फास्ट फूट का सेवन करना तो फ्रेंट जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो फास्ट फूट होता है उसके अंदर बहु बढ़ने लगता है और दो उसकी के नेफ्रेंट होते हैं बढ़ने लग जाते हैं तो ब्लड प्रिशर होता है उसको मैंटेन करने का काम केड़नी करती है और जब इतना सारा जब वेट हो जाता है तो किड़नी उसके ब्लड को अच्छे से मैंटेंड नहीं कर पा रही होती है जिसकी वजह से उसको बीपी की समझ्य हो जाती है और उसका ब्लड प्रेसर हाई रहने लग जाता है अगर आप चाहते हैं कि आपको कभी भी प्रोटीन ना आपके यूरीन से तो आपको अपने वेट पर काम करना चाहिए आपको हरी पत् आधिक में सेवन करना प्रेंड जितनेनी परकारगी नसीली चीज bicycles होती हैं चाहेँ वह नसा आपको बीयर से आता हो वाहिं से आता चाहिए या सारापता हो या आप तो माकू रखते हैं या आप ज़्यादा से ज्यादा से ज्यादा समॉकींग करते हैं जुम्रपान करते तो फ्रेंड इससे होता क्या है कि इन सब का जादा सेवन करने से जो आपका रक्त होता है उसका एसिड का लेवल बढ़ जाता है आपका रक्त जादा एसिडिक होने लग जाता है और जब आपका रक्त इतना जादा एसिडिक हो जाता है तो इससे आपके पाचन के विकार सुर इसरा वाप चाहिन और रहे होते हैं वह आपके बिलड के अंदर जाते हैं और जब ए किड्नी के आपके लाफकी पुन लगाना पड़ता है ऊसको फैल्टर करने की लिए भाउट ज्यादा दवाप Princess पड़ता है और आपकी किड्नी के जो केवलडा फीलेशन बिलक्ल वियक्त भारी हैं तो इसलिए कभी माधक पदार्टो वह सेमन बैस बिलकुल भी ना करें ज्यादा से ज्यादा नैवक खाना और ज्ईादा से ज्चाय और कौफी का सेवन करना जितने की छाबाइब नोबी लोगए वह ज्यादा से जादा ओंग सब्सक्राइब कोई भी ऐसा नाव रहे हैं जो आपके निएंभ तो आपके पेट पयाय। सड़ता है और सड़ने की वज़ेसे जैसे कि आप ने देखा हुआ कि जब किसी पुरानी कवर को खोला जाता है तो उसमेंसे जब बोड़ी निकलती अकितनी स्पेल आती है तो वैसे आपका ब्लड प्रेसर हाई लगातार होता रहता है और पानी आप ज़्यादा पीते हैं और जिसकी वज़े से आपकी बोड़ी में जो पानी है वह बहुत ज्यादा एकटा होने लग जाता है और आपकी किड़नी इतने सारे पानी को बोड़ी से बाहर नहीं निकाल पाती है और आपकी किड़नी पे एक्ष्टा दवा पड़ता है जिसकी वज़े से आपको बहुत सारी बिमारिया होने लग जाती है खास तो पर किड़नी की विमारी तो फ्रेंट यह मैंने तीन कारण बताएं हैं और भी ऐसे बहुत सारी कारण है तो यह तीन कारण पर लिएगा